आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तुम्हारा आज का क्वेश्चन क्या है? Which of the following is not the characteristics of a wave? कौन सी WAVES का इनमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं होता? ठीक है, तो पहले चेक करते हैं क्या रिफ्लेक्शन होता है। तो रिफ्लेक्शन एग्जाम्पल के साथ देखते हैं, क्लियर हो जाएगा। लाइट को ले लेते हैं, साउंड को ले लेते हैं, दो WAVES को हर वक्त लेके चलते हैं। इन दोनों में रिफ्लेक्शन होता है, राइट। इसका मतलब दिस इज अ कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कैरेक्टर, कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, ये हो गया हमारे पास wave की एक कैरेक्टरिस्टिक। अच्छा, सेकंड देखते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन देखो लाइट का होता है, हाँ बिल्कुल। हमारे पास बहुत सारी चीज़ें, अ, अपने मटेरियल्स के थ्रू चली जाती हैं। ठीक है, जैसे कि WAVES, ये क्या है, लाइट वेव जो है ये ट्रांसपेरेंट मटेरियल के आर पार निकल जाती है, उसी को रिफ्रैक्शन बोलते हैं। तो ये भी कैरेक्टरिस्टिक हो गया। ठीक है, मैं लिख नहीं रहा बार बार, ये टिक मार रहा हूँ मतलब ये कैरेक्टरिस्टिक है। सी पार्ट इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस तो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि WAVES अपनी इंटरफेरेंस के कारण ही सबसे ज़्यादा वेव नेचर शो करती हैं। इंटरफेरेंस क्या होता है, एक ही जगह पे एक से ज़्यादा WAVES मौजूद हो सकती हैं और आपस में एक दूसरे के एम्पलीट्यूड्स को चेंज करने की कोशिश कर रही होती हैं। कहीं कहीं पर कंस्ट्रक्ट कर रही होती हैं, मतलब अपने एम्पलीट्यूड्स को बढ़ा रही होती हैं, कहीं कहीं पर डिस्ट्रक्ट कर रही होती हैं। तो ये तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है। डी पार्ट Polarisation। Polarisation में क्या होता है, हम लोग उसके किसी, अ, एक एक्सिस में उसको रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, उसकी किसी भी ऑसिलेशंस को किसी एक एक्सिस में रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, और ये काम हम लोग सिर्फ WAVES में ही करते हैं, इसीलिए ये बात भी करेक्ट है। ई पार्ट Diffraction, तो ऑब्वियसली हम लोग डिफ्रैक्शन देखते हैं। डिफ्रैक्शन क्या होता है, अगर कोई लाइट रे या किसी भी तरह की जो वेव है वो किसी बहुत पतले, बहुत ही पतले स्लिट में से पास करती है तो वो हल्की सी बेंड कर जाती है। ठीक है, और अगर कोई चीज़ हल्की सी बेंड कर रही है, इसी वाली फिनोमिना को हम क्या बोलते थे, डिफ्रैक्शन। ठीक है, तो ये भी कैरेक्टरिस्टिक है wave की ही। और लास्ट आता है एफ में Rectilinear propagation। Rectilinear propagation सुन के तो लगता है कि ये भी इसकी कैरेक्टरिस्टिक है क्योंकि हम बचपन से सुनते हैं rectilinear propagation of light, rectilinear propagation of light, पर ये कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। रीज़न, इसका काउंटर अभी अभी डिफ्रैक्शन में दिया गया है। Rectilinear का मतलब है हमेशा सीधे चलते रहना, प्रोपोगेट करना, सीधे प्रोपोगेट करते रहो स्ट्रेट पाथ में, जबकि ऐसा नहीं होता। हमने देखा यहाँ पे बेंडिंग हो गई बिना किसी चीज़ से टकराए, बिना किसी सरफेस के इसके सामने आए, अपने आप बेंड कर गया। ठीक है, बाकी केसेस में क्या था, कोई सरफेस सामने आ रहा था तो उसमें जाते टाइम स्पीड में चेंज आया, जैसे रिफ्रैक्शन है, कोई सरफेस आया उसमें जाते टाइम स्पीड में चेंज आया, इसीलिए, अ, थोड़ी सी बेंडिंग हुई। रिफ्लेक्शन में सामने सरफेस आ गया, उसे टकरा के वापस आए तो बेंडिंग हुई, ठीक है। इंटरफेरेंस में कोई बेंडिंग नहीं होती। पर Diffraction सबसे क्लियर एग्जांपल है जो इस बात को क्लियर कट मना करता है कि Rectilinear propagation नहीं होता। हाँ होता है Rectilinear propagation, पर किसमें? मैक्रो वर्ल्ड में। मैक्रो वर्ल्ड क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि जो स्लिट है ना ये बहुत पतली होनी चाहिए, ठीक है। ये जो स्लिट है ये वेरी वेरी थिन होनी चाहिए, ठीक है। कितनी thin? Comparable to wavelength, comparable to wavelength. जो भी हम वेव यूज़ करें उसकी वेवलेंथ की कंपेरेबल अगर ये चीज़ होती है ना तो हमें Diffraction देखने को मिलता है। पर यहाँ कहीं नहीं लिखा है Rectilinear propagation सिर्फ मैक्रो वर्ल्ड में, ये तो एक जनरल कैरेक्टरिस्टिक बोली गई है, तो this is not a characteristic, बाकी सारी है। तो I hope ये क्वेश्चन भी सबको समझ में आया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।